रामायन पांसो पच्चास दिन चली थी सूटिंग हर एपिसोड पे खर्च हुए थे नौ लाफ रुपे तैते साल पहले रामानन सागर ने रामायन बनाई एक ऐसा सो जिसे देखने के लिए लोग टीवी के सामने चिपक जाते थे उस वक्त सरकों पर सन्नाटा पसर जाता था टीवी ना होने पर परोसी के घर भीर जमा हो जाती थी टीवी के राम सिता को लोग असल जिंदगी में पूजने लगे थे ऐसा अलोकिक और चमतकारिक सो बनाकर रामानन सागर हमिसा के लिए अमर हो गया आज लॉकडाउन के वक्त इस एतिहासिक सो का री टेली कास्ट किया जा रहा है चलिए जानते हैं इस सो से जुड़ी हुई कुछ अहम बाते रामानन सागर के लिए असी के दौर में रामायन जैसे भवे सो बनाना इतना असान नहीं था रामानन सागर जो की टीवी पर आने से पहले फिल्में बनाते थे उनका अचानक फिल्में बनाना छोड़ कर टीवी का रुक करना कई लोगों को पचा नहीं था फिर रामानन सागर ने रामायन बनाने की सोची लेकिन कोई भी उनके इस ड्रीम प्रोजेक्ट को स्पॉंसर करने के लिए तैयार नहीं हुआ था रामानुन सागर और उनके बेटे ने फंड जुटाने की काफी कोशिस की लेकिन कोई सफलता हाथ ना लगी प्रेम सागर ने बताया था कि उनके पिता ने फिर भी हार नहीं मानी उन्होंने ठाना हुआ था कि वे तीन माइथोलोजिक सोस रामायन, कृष्णा और दुर्गा ज़रूर बनाएंगे रामायन को सपोर्ट ना करने की खास वज़ा ये थी कि तब लोगों को लगता था प्रेम सागर की प्रोडक्शन कमपनी को रामायन के लिए स्पॉंसर मिलने लगे, प्रेम सागर के मुताविक विक्रम बैताल का एक एपिसोड एक लाग का बना था, लेकिन रामायन का हर एक एपिसोड बनने में नौ लाग के आसपास लगे थी, तो जोर में एक एपिसोड पे 9 लाग का खर्च बहुत बड़ी बात थी रामायन को उस वक्त का सबसे महेंगा सो भी कहा जाता था रामायन को सांदार व्यूवर्शिप मिली थी लिम्का बुक ओफ रिकॉर्ड्स 2003 के डाटा के मुताविक रामायन के पहले टेलीकास्ट को 40 मिलियन लोगों ने देखा था रामायन को 55 में टेलीकास्ट किया गया था बीवीसी के अनुसार इस सो को दुनिया भर में 650 मिलियन से जादा लोगों ने देखा था इसी के साथ रामायन दुनिया में सबसे जादा देखे जाने वाला सो बड़ा रामायन के सफलता का अंदाजा इसी बात से लगाया जाता ह कि इसे तीन बार एक्स्टेंड किया गया था पहले ये 52 एपिसोड की सिरीज थी बात में तीन बार एक्स्टेंड होने के बाद इसके 78 एपिसोड टेली कास्ट किये गए रिपोर्ट सैकी रामाहिन का सूट 550 दिनों तक चला था इसे गुजरात के उंबर गाउं में सूट किया पटने से भी हर प्लस क्रीप हो